दोस्तों, आज की इसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं Byke hospital limited share के अबाउट में। दोस्तों, स्पेशली वकर खान जी ने ये शेयर के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कमेंट किए थे। आज की इसी वीडियो में फंडामेंटली और टेक्निकली देखेंगे ये शेयर के अंदर क्या कुछ चल रहा है। तो आज की इसी वीडियो में दोस्तों फुल डिटेल्स में analysis करेंगे। तो दोस्तों वीडियो पे बने रहिए और उसी के साथ दोस्तों अगर आपके भी कुछ क्वेरीज है, कोई शेयर के बारे में जानना चाहते हो तो भी आप comment सेक्शन में ज़रूर कमेंट कर सकते हो, ताकि वो शेयर के ऊपर भी वीडियो बनाकर लेकर आएंगे। तो दोस्तों और एक बात, अगर ये चैनल पर आप फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो बने तुरंत ही आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर कंपनी के अबाउट में अगर बात करें, यह कंपनी हॉस्पिटैलिटी बिजनेस है, यानी कि कुछ रूम और होटल्स के बिजनेस में जुड़ा हुआ है। जहाँ पर अगर देखोगे यहाँ पर एक कंपनी 1990 से ये कंपनी हॉस्पिटैलिटी बिजनेस में जुड़ा हुआ है और अभी फिलहाल इनका बिजनेस 9 स्टेट पे चल रहा है और 16 सिटीज में अवेलेबल है, जिनके अंदर 21 होटल और 1255 रूम है, जो कि इनका हेडक्वार्टर मुंबई में है। तो फिलहाल यहाँ पर दोस्तों आपको तो पता ही है कोविड सिचुएशन के बाद होटल के बिजनेस में कैसा असर देखने को मिला है। तो फिलहाल दोस्तों जो भी हो, अभी अगर कंपनी के होटल पोर्टफोलियो की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो 16 प्रॉपर्टीज अब 2 properties are owned and 13 properties are on long term lease. तो फिलहाल यहाँ पर दोस्तों इनका जो ज़्यादातर होटल्स है यहाँ पर कंपनी ने लीज पे ले रखा है। और यहाँ पर कंपनी की रेवेन्यू की अगर बात करें तो कंपनी यहाँ पर रूम रेंट से 47% का रेवेन्यू जनरेट करता है और यहाँ पर फूड एंड बेवरेज और अदर सर्विस से 53% रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। और यहाँ पर दोस्तों बात करें कंपनी की मार्केट वैल्यू की, तो मार्केट वैल्यू आप देख सकते हो बहुत ही छोटा सा मार्केट वैल्यू अभी रह चुका है, 169 करोड़ की अभी मार्केट वैल्यू है। और उसके सामने यहाँ पर आर सी आर देखोगे वो भी माइनस में जा चुका है। कंपनी का फंडामेंटल दोस्तों यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बिगड़ चुका है। अगर यहाँ पर बात करें बुक वैल्यू की, बुक वैल्यू के आसपास स्टॉक का प्राइस अभी देखने को मिलेगा। और उसी के साथ यहाँ पर डेट मनी भी देख सकते हो, डेट मनी 92 करोड़ है, जिसके सामने रिजर्व मनी अच्छा है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर इंडस्ट्री का पी देख सकते हो, लेकिन स्टॉक का पी अभी मेंशन नहीं है। और बाकी के डिटेल्स दोस्तों आप देख सकते हो 52 के अंदर भी बहुत ही बड़ा रनअप दिखा चुका है और ऐसे भी ईपीएस माइनस में जा चुका है। तो फंडामेंटल दोस्तों स्टॉक आपको यहाँ पर वीक देखने को मिलेगा। और यहाँ पर कंपनी के बारे में प्रोस एंड कॉन्स की अगर बात करें तो कंपनी के बारे में बहुत ही सारे यहाँ पर नेगेटिविटी देखने को मिलेगा, जिसके सामने सिर्फ यहाँ पर एक ही पॉजिटिविटी है, जो कि स्टॉक अपने बुक वैल्यू के आसपास ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। और बाकी दोस्तों सारे के सारे यहाँ पर नेगेटिविटी है। और यहाँ पर दोस्तों कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटस की अगर बात करें तो यहाँ पर भी देख सकते हो कंपनी यहाँ पर लगातार लॉस में चल रहा है। मार्च 2020 के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर कंपनी लगातार लॉस में चल रहा है। और उससे पहले यहाँ पर कंपनी थोड़ा बहुत प्रॉफिट में था, लेकिन उसके बाद आप देख सकते हो कंपनी लगातार लॉस कर रहा है। और ऐसे में ईयर ऑन ईयर बेसिस में देखें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो यहाँ पर पिछले 2 साल से कंपनी लगातार लॉस कर रहा है।
और उससे पहले कंपनी यहाँ पर अच्छा प्रॉफिट में चल रहा था। जैसे कि दोस्तों आप सब देख रहे होंगे, कोविड सिचुएशन के बाद सबसे जो इम्पैक्ट देखने को मिला है वो होटल सेक्टर और सिनेमा सेक्टर को सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिला है। और तभी तो दोस्तों ये कंपनी अभी फ़िलहाल लॉस में है। लेकिन दोस्तों आगे चलकर कंपनी अगर अच्छा प्रॉफिट में देखने को मिलता है फिर स्टॉक का प्राइस ही उसी रेंज तक जाता हुआ देखने को मिलेगा, जैसे कि पहले स्टॉक का प्राइस देखने को मिल रहा था। और ऐसे में अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर ठीक ठाक देखने को मिलेगा। यहाँ पर प्रमोटर का होल्डिंग अच्छा है, जो होल्डिंग था यहाँ पर उतना ही होल्डिंग देखने को मिलेगा। और उसी के साथ एफआईआई का होल्डिंग आप देख सकते हो, यहाँ पर एफआईआई ने कोविड सिचुएशन के बाद थोड़ा बहुत यहाँ पर डिक्रीजमेंट किए हैं। फिर भी दोस्तों यहाँ पर अभी भी उनके पास अच्छा होल्डिंग देखने को मिलेगा एक पेनी स्टॉक होने के नाते। और अभी फिलहाल दोस्तों डी आई आई भी स्टॉक से अलविदा ले चुके हैं और उनके पास अभी लगभग वन परसेंट की होल्डिंग है और यहाँ पर पब्लिक के पास फोर्टी सेवन परसेंट की होल्डिंग है। तो फिलहाल यहाँ पर दोस्तों पब्लिक के पास थोड़ा सा मेजोरिटी होल्डिंग है। और बाकी दोस्तों बात करें कंपनी के रिटर्न के अबाउट में, तो रिटर्न भी आप देख सकते हो पिछले एक महीने के अंदर ये लगभग टेन परसेंट का रिटर्न बना के दिया है। और उसी के साथ यहाँ पर अगर बात करें पिछले एक साल के चार्ट पैटर्न को अगर देखोगे, यहाँ पर भी one hundred thirty five percent का रिटर्न है। स्टॉक का चार्ट दोस्तों आप देख सकते हो, यहाँ पर सिर्फ कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो ब्रेकआउट हुआ था फिर उसके बाद यहाँ पर अच्छा तेजी होने के बाद स्टॉक अभी नीचे आ रहा है। और बाकी दोस्तों यहाँ पर मैक्सिमम पे देखोगे, मैक्सिमम पे स्टॉक अभी बहुत ही ज़्यादा नीचे आ चुका है। यहाँ पर अभी भी ट्वेंटी परसेंट की गिरावट में है। और बाकी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कोविड सिचुएशन से पहले कंपनी यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस करता हुआ देखने को मिल रहा था। और बाकी दोस्तों कोविड के बाद सारे के सारे स्टॉक बहुत ही ज़्यादा रैली दिखा चुके हैं, लेकिन ये हॉस्पिटैलिटी सेक्टर से बिलोंग करने वाला ये पेनी शेयर उसी रेंज पर फंसा हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों ये कंपनी का बिजनेस उसी रेंज तक अटका हुआ है, जिसके चलते इनका शेयर प्राइस भी उसी रेंज पर ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। और बाकी दोस्तों बात करें लॉन्ग टर्म व्यू की, लॉन्ग टर्म में स्टॉक अगर आगे चलकर अच्छा परफॉर्मेंस करती है, अपने बिजनेस में अगर अच्छा सुधार लाती है, तो फिर स्टॉक के अंदर आपको तेजी होता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों मेरे ख्याल से स्टॉक आप अभी के लिए अवॉइड कर सकते हो, लॉन्ग टर्म के लिए अभी के लिए स्टॉक थोड़ा सा रिस्की है। और बाकी दोस्तों अगर इनके शॉर्ट टर्म टारगेट की बात करें तो शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक के ऊपर आप कंसिडर कर सकते हो। यहाँ पर अगर वन ईयर की चार्ट पैटर्न को देखोगे तो यहाँ पर स्टॉक ने 50 डे और 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। और बाकी दोस्तों बात करें यहाँ पर 200 डे मूविंग एवरेज को स्टॉक बहुत ही अच्छा सपोर्ट कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो पूरे एक साल के अंदर स्टॉक ने कभी भी 200 डे मूविंग एवरेज को ब्रेकडाउन नहीं किया है। और बाकी दोस्तों यहाँ पर अगर देखोगे स्टॉक के लिए जो अच्छा सपोर्ट रहेगा 200 डे मूविंग एवरेज का सपोर्ट रहेगा। स्टॉक अगर उसी रेंज के आसपास आता है तो उसके ऊपर आप कंसिडर कर सकते हो। फिर उसके बाद स्टॉक के अंदर एक अच्छा रिवर्सल होता हुआ देखने को मिल सकता है। और ऐसे भी दोस्तों 50 डे मूविंग एवरेज को भी कहीं ना कहीं एक अच्छा सपोर्ट कर रहा है। और यहाँ पर अगर 50 डे मूविंग एवरेज से भी स्टॉक सपोर्ट लेता है तो उसके ऊपर भी आप कंसिडर कर सकते हो। लेकिन दोस्तों सबसे बेहतर होगा आप 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर कंसिडर करें।
अगर उसी प्राइस तक स्टॉक आता है तो फिर स्टॉक के अंदर अगर रिवर्सल देखने को मिलता है तो फिर स्टॉक के ऊपर आप कंसिडर कर सकते हो, जो कि आगे चलकर और एक नए रिवर्सल होता हुआ देखने को मिल सकता है और एक नए रैली बनता हुआ देखने को मिल सकता है, जो कि स्विंग ट्रेडिंग के लिए आपको अच्छा प्रॉफिट बना के दे सकता है। लेकिन दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए अभी फ़िलहाल स्टॉक को अवॉइड कर सकते हैं। तो फ़िलहाल दोस्तों जो भी हो, अगर स्टॉक के ऊपर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपने रिस्क पे ही करें, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ आपके एजुकेशनल पर्पजेज़ के लिए था। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।